हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आज हमारे क्लास का डे फाइव। तो कल के टॉपिक में हमने पढ़ा था बेस कलर के बारे में। इन बेस कलर हमारा क्या होता है, अंडरकोट हमारा क्या होता है, और ये जो नेचुरल कलर ट्यूब्स होती है, हमारे जो नेचुरल कलर ट्यूब्स होती है एक दो तीन चार नंबर, इन सब के बारे में पढ़ा था। तो आज हम कलर करेक्शन के बारे में पढ़ेंगे और fashion shade के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। हम अंडरकोट को कैसे कट करें और हमारी ये नंबरिंग सिस्टम क्या चीज़ होती है इसके बारे में। तो मुझे थोड़ा सा यहाँ से रफ करना पड़ेगा पहले। तो हर बार की तरह आज भी अपनी नोटबुक अपने पास रखो और डेली की तरह कमेंट करो जो भी आपके डाउट होते हैं। तो मैं पहले कलर व्हील बना देता हूं यहां पर, red, yellow, blue, primary colour होते हैं ये हमारे, और red plus blue violet, green, orange, ये हमारे सेकेंडरी कलर होते हैं। तो अब कंपनियों ने क्या करा हुआ है, कुछ कंपनियों ने जैसे मैट्रिक्स हो गई, स्ट्रिक्स हो गया, लोरियल हो गया, गोदरी गोदरेज हो गया, ये जितनी भी कंपनियां हैं इन्होंने क्या करा हुआ, fashion shade को अपने नाम दिए हुए हैं। अभी तक जो बेस शेड थे सबके सेम थे, एक नंबर सबका ब्लैक था, दो नंबर सबके डार्केस्ट ब्राउन थे, चार नंबर सबके ब्राउन थे, पर अब कंपनियों ने अपना अपने डिवाइड कर लिया है। तो जो वेला है, स्कोस्कोफ है, इनका नंबरिंग सिस्टम अलग है fashion shade का, और जो लोरियल हो गया, मैट्रिक्स हो गया, इनका fashion shade अलग होता है। तो अभी हम सिर्फ मैट्रिक्स, स्टिक्स, लोरियल इनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो ये जितनी भी कंपनी है इन्होंने क्या करा हुआ, पॉइंट वन, पॉइंट वन को एस बोलते हैं, मतलब ब्लू, मतलब ब्लू कलर को इन्होंने नाम दे दिया है पॉइंट वन। जैसे यहां पर ब्लैक को बोला था वन, मीडियम ब्राउन को बोला था चार नंबर, तो यहां पर ब्लू को इन्होंने नाम दे दिया है पॉइंट वन। पॉइंट टू होता है इनका इरिडिसेंट, इरिडिसेंट मतलब वॉलेट, तो मतलब वॉलेट को इन्होंने पॉइंट टू नाम दे दिया है। पॉइंट थ्री है गोल्ड, गोल्ड मतलब येलो, पॉइंट थ्री येलो को नाम दे दिया इन्होंने। पॉइंट फोर कॉपर, कॉपर जो होता है आपका ऑरेंज होता है, मतलब इन्होंने क्या करा है पॉइंट फोर ऑरेंज को बोल दिया है। पॉइंट फाइव मोगनी, जो ये मोगनी होता है ये आपका वॉलेट प्लस ऑरेंज को मिक्स करके पॉइंट फाइव कलर बनाया है कंपनी वालों ने, ठीक है। वॉलेट प्लस ऑरेंज को मिक्स करके क्या बनाया है, पॉइंट फाइव कलर बनाया है। इसमें आपका देखो जो आपका रेड कलर है वो ज्यादा है, एक बार यहां भी आ गया आपका ब्लू के साथ और एक बार ऑरेंज के साथ भी आ गया है, तो पॉइंट फाइव जो है ये आपका मोगनी कलर होता है। पॉइंट सिक्स रेड, मतलब जो आपका रेड कलर है ये पॉइंट सिक्स बोलते हैं इसको company, point seven matte, green colour को पॉइंट सेवन बोलते हैं, एंड लास्ट है हमारा पॉइंट एट मोका। जो ये मोका ये हमारा दो कलर होते हैं, ये हमारा कंप्लीट कलर से बना है। तो मो-, मोका भी हमारा दो होते हैं। मोका वैसे होता कैसे है ये समझ लो। जैसा आप कोका कोला, कोका कोला पीते होगे तो कोका कोला क्या होता है, वो, अ, ना वो ब्लैक होता ना वो ब्राउन होता, डार्क में जाता है। तो हमारा जो मोका कलर होता है यही ऐसी हमारा एक डार्क मोका होता है, एक लाइट मोका होता है। अगर मैं यहां से लेके इन कलर को मिक्स करता हूं तो आपका, अ, डार्क मोका आएगा, और जैसे आपका ऑरेंज और येलो टोन इधर वाली चीज ऐड हो जाती है तो आपका लाइट मोका आता है, ठीक है। तो जो आपका मोका कलर है वो आपके सारे कलर से मिलके बना हुआ है मोका कलर। तो ये हमारी होती है fashion shade. तो आपको इसको रीड कैसे करना है, ठीक है। देखो 6.1, 6.5 मतलब क्या है, देखो 6 आपका होता है बेस, जो आपका स्टार्टिंग का नंबर है इसको आप कहते हो बेस, मतलब ये हमने यहां से लिया हुआ है। तो 6 को आप बोलोगे डार्क ब्लोन, 6 आपका क्या है डार्क ब्लोन। मैं पूरा नहीं लिख रहा, चलो मैं ऊपर लिख देता हूं, ठीक है, ये आपको समझ ही आ गया होगा। तो यहां पर मैं आ जाता हूं 6.1, 6.1 क्या आपका 6 होता है आपका बेस में डार्क ब्लोन, तो 6 आपका है डार्क ब्लोन, और आपका जो 1 है ये आपका होता है एस, 1 आपने लिया हुआ है ये, मतलब इसको आप एस कलर बोलोगे। तो आपका जो स्टार्टिंग का नंबर होता है ये आपका बेस होता है, उसके बाद वाला जो आपका होता है ये आपका fashion shade होता है। अगर मैं 6.3 की बात करूं तो 6 आपका है डार्क ब्लोन, 3 आपका है गोल्ड, तो इसको आप, आपकी कौन सी ट्यूब है, ये आपकी गोल्ड कलर ट्यूब है। अगर मैं 5.6 की बात करूं, ये आपका है लाइट ब्राउन और ये आपका है रेड कलर। देखो 6 पे क्या आता है आपका रेड, मतलब ये वाली जो आपकी कलर ट्यूब है ये आपकी रेड कलर ट्यूब है। अगर ये खाली 5 होता तो आपका ये बेस कलर है सिर्फ, मतलब लाइट ब्राउन कलर है। तो ये हमारी नंबरिंग सिस्टम होती है। तो 6.3 हो गया, 5.6 हो गया, जो भी आपका होता है पहले डिजिट वो आपका बेस शेड होता है और बाद वाली जो डिजिट होती है वो आपका fashion shade होता है। तो मैं एक बार आपको कलर ट्यूब दिखा देता हूँ किस टाइप की ये fashion shade होती है। देखो यहां पर आपका लिखा हुआ है 6.13, क्या लिखा हुआ है 6.13। अब देखो 6 नंबर होता है आपका डार्क ब्लोंड, ठीक है, ये आपका क्या है डार्क ब्लोंड है, और वन क्या आपका एस और थ्री आपका क्या है गोल्ड, वन एस थ्री आपका हो गया है गोल्ड, सिक्स आपका डार्क ब्लॉन्ड हो गया है। तो आपको इसको रीड कैसे करना होता है, तो रीड आप यहां से नहीं ऐड करोगे, तो आप आगे से रीड करोगे, ठीक है। जैसे 6.1 को आप रीड करोगे S with dark blonde, S with dark blonde, इसको आप कैसे रीड करोगे 6.3 को gold with dark blonde. 5.6 को आप कैसे रीड करोगे red with light blonde, sorry brown, ठीक है, रेड विद लाइट ब्राउन। 6.13 को आप कैसे रीड करोगे gold S with dark blonde, ठीक है। तो आपको इस तरीके से रीड करना होता है, ये आपकी fashion shade होती है। तो आपको ये कलर कटिंग के आ, में हेल्प करता है, ठीक है। अब हम अंडरकोट को कट करेंगे। तो जैसे मैंने आपको क्या बोला था कि अगर क्लाइंट के चार नंबर के हेयर हैं, अगर क्लाइंट के चार नंबर के हेयर है, मैं ग्रे हेयर की बात नहीं कर रहा, उनके नेचुरल चार नंबर के हेयर है, तो अब उन्होंने क्या करा कि मुझे छह नंबर के बाल चाहिए, छह नंबर के नेचुरल जो हेयर होते हैं वो उनको चाहिए। तो अगर आप छह नंबर के बालों पे, सॉरी चार नंबर के बालों पे अगर आप छह नंबर का कलर करोगे तो आपका, मैंने कहा था कि ऑरेंज शेड आ जाएगी, क्योंकि ऑरेंज आपका अंडरकोट है, तो आपका मिक्स हो जाएगा इसके साथ। तो यहां पर आपको कलर ट्यूब कौन सी यूज करनी पड़ेगी, 6.1। कंपनी वालों ने क्या बोला हुआ है, पॉइंट वन को ब्लू कलर बोला हुआ है, तो आप 6.1 कलर ट्यूब यूज करोगे यहां पर, तो आपकी ऑरेंज टोन कट हो जाएगी, आपका डार्क ब्लॉन्ड कलर आ जाएगा, ठीक है। अब क्लाइंट ये बोलता है अगर चार नंबर के हेयर है, वो चाहता है कि मुझे येलो टोन चाहिए, ऑरेंज टोन नहीं चाहिए, येलो टोन चाहिए, तो आप क्या करोगे, चार नंबर के हेयर पे आप यूज करोगे 6.13, 6.13 यूज करोगे। देखो वन आपका होता है एस, मतलब ये ऑरेंज को कट कर देगा, थ्री आपका क्या होता है गोल्ड, मतलब येलो टोन। तो आपका जो कलर ट्यूब होगी वो ऑरेंज को कट करने के बाद आपका गोल्ड कलर बालों पे आ जाएगा। अगर क्लाइंट को गोल्ड कलर चाहिए तो आप 6.13 करोगे। अगर क्लाइंट को दोनों चीजें चाहिए, गोल्ड भी चाहिए ऑरेंज भी चाहिए, तो आप six point one, sorry three use करोगे। अगर ऑरेंज टोन नहीं चाहिए तो आप यहां पर वन यूज कर लोगे, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना। अगर क्लाइंट को आ, और मतलब ऑरेंज टोन बिल्कुल भी नहीं चाहिए और येलो टोन बिल्कुल भी नहीं चाहिए तो आप 6.1 कलर ट्यूब यूज करोगे। तो इसको हम कहते हैं कलर करेक्शन। तो ये आपको समझना जरूरी है। तो अगर मैं सेवन नंबर की बात करूं, अगर क्लाइंट के पांच नंबर के हेयर है और आपको सात नंबर पे जाना है, सात नंबर पे क्लाइंट को चाहिए 6.3 वाला कलर। अगर आप 6.3 कलर करोगे तो आपका येलो के साथ ऑरेंज भी मिक्स हो जाएगा। अगर क्लाइंट ऑरेंज टोन नहीं चाहिए उनको तो आप 6.31 कलर करोगे।
ठीक है। तो आप सिक्स पॉइंट सॉरी सेवन है ना यहाँ पर, तो सेवन पॉइंट थ्री वन का कलर आप यूज करोगे यहाँ पर, क्योंकि आपका सेवन नंबर पे येलो ऑरेंज अंडरकोट है, तो आपको ऑरेंज को कट करने के लिए ब्लू ऐड करना पड़ेगा और येलो आपका आ जाएगा। अगर क्लाइंट को सेवन नंबर पे येलो शेड चाहिए तो आप क्या करोगे, सेवन पॉइंट वन यूज करोगे। वन आपका क्या करेगा, ऑरेंज को कट कर देगा, आपका येलो रह जाएगा, क्लाइंट के बालों पे येलो कलर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी fashion shade के साथ अंडरकोट को कट करना आपको पता होना चाहिए। तो उसके लिए आपको ये fashion shade आपको याद करनी जरूरी है। तो इसको आप रीड कैसे करोगे, इसका मैं इजी वे बताता हूँ। देखो हम स्टार्टिंग के अक्षर ले लेंगे, जैसे हमने एक से ले लिया है, ए से ले लिया है, एस, एस हमारा ए से स्टार्ट है तो हमने ए अक्षर ले लिया यहाँ का, आई यहाँ का इरिडिसेंट का ले लिया है, जी गोल्ड का ले लिया है, सी कॉपर का ले लिया है, एम रेड का आर ले लिया है और मोका का सॉरी मैट का एम ले लिया है और मोका का हमने यहां से भी एम ले लिया है। तो इसको हम बोल देंगे आज इनके घर चलना मंजूर रहा मोनिका या कोई भी, ठीक है, मोनिका मैम, ठीक है। तो आपको इस तरीके से याद याद करना है, आज इनके घर चलना मंजूर रहा मोनिका मैम, ठीक है। तो आपको इस तरीके से याद करना है। जब आप इसको याद करोगे तो आपको इजी रहेगा याद करना। आज, आज से आप अपने माइंड में सेट कर लेना, आज ए आ रहा है तो एस है, इनके इन, इनसे मतलब ए की आई इरिडिसेंट, घर जी आ रहा है समझ लेना गोल्ड है, चलना सी से क्या होता है कॉपर होता है, कॉपर, मंजूर, ठीक है, मोगनी आपका हो जाएगा, आर से रहा, ठीक है, रहा से रेड, आपका ये इजी रहेगा। इस तरीके से आप याद करो, आज इनके घर चलना मंजूर रहा मोनिका मैम, ठीक है। और बेस कलर मैंने आपको कल याद करवा दिया था, तो आपको fashion shade, बेस शेड, आपको इससे अंडरकोट को कट करनी है, ठीक है। तो आज हमारा इतना ही। तो कल के टॉपिक में हम ये भी समझेंगे कि इस पूरी कलर ट्यूब के अंदर कितने परसेंटेज हमारी बेस शेड होता है, कितना परसेंटेज हमारा fashion shade होता है। तो इन नंबरिंग सिस्टम को हम समझेंगे पूरी डिटेल में। तो हम कल कलर ट्यूब को बिल्कुल खत्म करने वाले हैं, मतलब जो भी आपका नंबरिंग सिस्टम होता है, आप बीच में जीरो भी देखते होगे, तो ये हमारा पूरा कंप्लीट टॉपिक हो जाएगा। उसके बाद हमारा डेवलपर आएगा, ब्लॉन्डर आएगा, फिर हम कंपनियों के बारे में बात करेंगे, हम आपको कंपनी की नॉलेज भी देने वाले हैं, ठीक है। तो आपको जो भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछो। मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी के लिए बाय।